सो है गाइस, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप अपनी ईमेल आईडी कैसे क्रिएट कर सकते हैं विदाउट नंबर। तो आगे आपको कुछ डिटेल्स भी बताने वाला हूँ। बहुत सारे लोग उन बोलते हैं फेक है, हमारे साथ हो नहीं रहा है, तो वो चीज़ें आपको आगे क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आप मोबाइल में यूज़ करिए या कंप्यूटर में, तो आपको अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो ब्राउज़र ओपन करने के बाद में आपको जीमेल सिंपली टाइप कर देना है और जीमेल पे आ जाना है। आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि अगर आप मोबाइल से यूज़ कर रहे हो तो मोबाइल से आपको अपने ईमेल का जो ऐप रहता है उससे नहीं करना है, आपको किसी भी ब्राउज़र पे आके आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके ऊपर और डेस्कटॉप साइट पे आ जाना है। तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। जैसे मेरा ये ईमेल ओपन हो गया है तो यहाँ पे मैं ऐड अकाउंट कर लूँगा, जहाँ से हम नया अकाउंट बनाते हैं। तो यूज़ अनदर अकाउंट, तो मैं यहाँ पे यूज़ अनदर अकाउंट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट अकाउंट, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दे रहा है, my self, child और बिजनेस के हिसाब से। तो मैं my self कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको जो नाम देना है आप वहाँ पे ये नाम दे सकते हैं। जैसे मुझे फेक आईडी बनानी है या जैसे भी जो अगर आप अलग विदाउट नंबर की कोई सी आईडी बनानी हो तो आप वो नाम से बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको अपना जीमेल का यूआरएल, अपना यूज़र नेम क्रिएट कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे आप डालोगे पासवर्ड, तो आपको पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देना है, जो भी आप पासवर्ड यहाँ पे रखना चाहते हो। पासवर्ड रखने के बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे, तो आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगा, अगर आपके सामने ऐसा इंटरफेस नहीं आता है तो आप क्या करिएगा कि उस टाइम उस अकाउंट को वापस से बंद कर दीजिएगा और वापस से अपना जो ब्राउज़र है उसको ओपन करिएगा। फिर वापस से आप करके देखिएगा, आप तीन से चार बार करोगे तो उसके बाद आपके सामने ये ऐसा इंटरफेस आएगा। ठीक है, ऐसा इंटरफेस आ जाने के बाद में आपको क्या होगा कि फर्स्ट में आपसे पूछेगा मोबाइल नंबर, यहाँ से रिकवरी ईमेल आपको डालना हो तो डाल सकते हैं, आप बर्थ डेट यहाँ पे फिल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बर्थ डेट फिल कर देता हूँ मेरी, और यहाँ पे आपको ईयर क्लिक कर देना है। और ये चीज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको ये चीज़ ध्यान देनी, जैसे जेंडर वगैरह हमने ये सारी फॉर्मेलिटीज़ में फिल कर दी है, जितना भी है जो जो चीज़ें हमसे पूछा था वो मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर नहीं ऐड किया है। उसके बाद नेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पे ये नेक्स्ट होता है कि नहीं देखते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मैं नेक्स्ट करता हूँ तो यहाँ पे ये नेक्स्ट हो जाएगा, क्योंकि भाई अगर ऐसा इंटरफेस आ रहा है तो इसमें विदाउट नंबर भी आपका ईमेल आईडी क्रिएट होने वाली है। ठीक है, तो जैसे ये नेक्स्ट किया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये क्रिएट हो गई है। हमारे से इसकी टर्म्स एंड पॉलिसीज़ का पूछ रहा है तो हम I agree कर देंगे यहाँ पे, और यहाँ पे जैसे ही I agree पे क्लिक करेंगे तो ये हमारी यहाँ पे ईमेल आईडी क्रिएट हो जाएगी। तो इसी तरीके से आप विदाउट नंबर की ईमेल आईडी बना सकते हैं। और अगर आपके सामने ऐसा इंटरफेस नहीं आ रहा है तो आप क्या करिएगा कि अलग कोई सा ब्राउज़र हो आपके पास में तो उसको ओपन करिएगा, या फिर अलग अलग टैब ओपन करके ईमेल आईडी को वापस से जा जा के क्रिएट अकाउंट पे जाके आप कर सकते हो। अगर वैसा इंटरफेस आ रहा है तो आपको।
सिंपली कर लेना है। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि ये ईमेल आईडी ये दो तीन दिन में एक ही ये विदाउट नंबर की क्रिएट होती है। ऐसा नहीं है कि आप जा थोड़ी देर के बाद और ओपन कर लो और ओपन कर लो कि भाई दस मिनट हो गए वापस से बना लेता हूँ, फिर दस मिनट हो गए वापस से बना लेता हूँ, तो ऐसा नहीं होता है। आपको या तो फिर अलग अलग वीपीएन डाल के करना पड़ेगा या फिर अलग अलग ब्राउज़र या फिर अलग अलग डिवाइस से करना पड़ेगा। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। और अगर आपके पास में एक ही मोबाइल है और आप वीपीएन में अगर नहीं क्रिएट होती है तो आपको क्या करना है कि दो से तीन दिन का वेट करना है, उसके बाद आप सिंपली वापस से ब्राउज़र ओपन करके कर सकते हो। तो ये दो से तीन दिन के अंदर हमें वापस से दे देता है कि आप ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हो। तो आपको ये टाइम मिल जाता है कि आप वन मंथ में कम से कम दस से पंद्रह ईमेल आईडी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। और अगर आपके पास दो से तीन डिवाइस है तो आप सिंपली यहाँ से महीने भर में बीस से तीस ईमेल आईडी आपकी क्रिएट हो सकती है। अगर आप वीपीएन अगर यूज़ कर लेते हो, अलग-अलग अपना जो मेक एड्रेस रहता है, जो आपका आईपी एड्रेस रहता है जिसे हम आईपी एड्रेस बोलते हैं, उसको अगर आप चेंज कर देते हो वीपीएन में तो अलग-अलग वीपीएन से आप क्रिएट कर सकते हो ईमेल आईडी। और बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि सर जैसे हमारी ये ईमेल आईडी बन गई विदाउट नंबर की, तो अगर हम इसमें यूट्यूब अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं या फिर यूट्यूब से लॉगिन करके हम अगर किसी का सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हैं तो हम बढ़ा सकते हैं कि नहीं। तो हाँ जी, आप सिंपली इसको लॉगिन करके आप यहाँ पे सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो। वो कैसे करना है वो भी आपको सिंपली मेथड में मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना ब्राउज़र पे ही यूट्यूब खोल लेना है या फिर आपका मोबाइल में यूज़ कर रहे हो तो आप अपना यूट्यूब का जो ऐप है वो ओपन कर सकते हो, उसमें आप सिंपली लॉगिन कर सकते हो। तो जैसे आपका यहाँ पे अकाउंट का जो देता है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्विच अकाउंट पे क्लिक करेंगे अगर आपका पहले से कोई सा अकाउंट लॉगिन है तो। तो यहाँ पे मेरे दो चैनल आप देख सकते हो और अगर आपको चैनल SCRIBE करना तो आप SCRIBE भी कर सकते हो अगर आप नए हो तो। तो जैसे मैंने जो आईडी बनाई थी तो आप देख सकते हो मोहित पाल के नाम से बनाई थी, तो ये मोहित पाल के नाम से मैं यहाँ पे क्लिक लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो गया है और अब मैं जिस भी चैनल को SCRIBE करना चाहूँगा तो यहाँ पे मैं सिंपली SCRIBE कर सकता हूँ। और अगर आप वॉच टाइम बढ़ाना चाहते हो तो आप वॉच टाइम भी यहाँ पे बढ़ा सकते हो। और अगर आपको वॉच टाइम अपने चैनल का बढ़ाना है या फिर आपको सब्सक्राइबर बढ़ाने हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो ये था मेरा सिंपल मेथड। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को SCRIBE ज़रूर करिएगा। इसी तरीके की मैं नई नई वीडियो आपके लिए लेके आता रहता हूँ।